आपके मन की शक्ती को अनलोग करने और अभिव्यक्ति के जादू का उप्योग करने के लिए आपके मार्ग दर्शक हमारे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम अभिव्यक्ति ध्यान की दुनिया में एक परिवर्तनकारी यात्रा पर निकल पड़े हैं, एक अभ्याज जो आपको अपने विचारों, इरादों और उर्जा को अपनी गहरी इच्छाओं के साथ संरेखित करने का अधिकार देता है। मेरे साथ जुड़े क्योंकि हम अभिव्यक्ति ध्यान की कला का पता लगाते हैं और भीतर की अविश्वस्नियक्षमता का दोहन करते हैं। अभिव्यक्ति ध्यान एक प्रकार का ध्यान है, जिसका उप्योग किसी विशिष्ट लक्ष या इच्छा पर अपने इरादे को केंद्रित करने के लिए किया जाता है। यहां आकर्षण के नियम पर आधारित है, जिसमें कहा गया है कि जैसी चीज वैसी ही आकर्षद करती है। जब आप किसी चीज को प्रकट करने के इरादे से ध्यान करते हैं, तो आप अनिवार्य रूप से ब्राह्मान को एक संकेत भेज रहे हैं कि आप इसे प्राप करने के लिए तैयार है। अभिव्यक्ती ध्यान करने के लिए आपको एक शांत जगर ढूंदनी होगी जहां आपको कोई परेशानी ना हो। आप आरामदायक सिती में बैठ या लेच सकते हैं। अपनी आखे बंद करे और कुछ गहरी सासे ले। जैसे ही आप सांस अंदर ले, अपने इच्छित लक्ष या इच्छा की कलपना करें। इसे सजी विस्तार से देखें, जैसे कि यहाँ पहले से ही आपका हो। उन भावनाओं को महसूस करें जो आप तब महसूस करते जब आपने अपना लक्ष पहली ही हासिल कर लिया होता। एक बार जब आपको अपने लक्ष की स्पष्ट कल्पना हो जाएं, तो गहरी सांस लेते रहें और अपने आप से सकारात्मक पुष्टी दोहराते रहें। मैं अपनी नई नौकरी के लिए आभारी हूँ जो मुझे प्रतिवर्ष एक लाख डॉलर का भुकतान करती है। जब तक आप सहज महसूस करें तब तक ध्यान करें। जब आपका काम पूरा हो जाएं, तो अपनी आखे खोले और कुछ और गहरी सांसे ले। अपनी जागरुकता को वर्तमान क्षण में वापस लाए। अभिव्यप्ति ध्यान आपके लक्षों को प्राप करने के लिए एक शक्तिशाली उपकरण हो सकता है। हाला कि धैर्य रखना और अपने अभ्यास में निरंतर्ता बनाये रखना महत्वपूर्ण है। आप जितना अधिक ध्यान करेंगे, ब्रामान के प्रती आपका संकेत उतना ही मजबूत होगा। और आप अपने इच्छित लक्ष को प्राप करने के लिए जितने अधिक खुले होंगे, उतनी ही जल्दी यहाँ आपके जीवन में प्रकट होगा। Manifestation Meditation एक अभ्यास है, जो आपकी इच्छाओं को आपके जीवन में आकर्शित करने के लिए ध्यान तक्नीकों को इरादे की शक्ती और केंद्रित द्रिश के साथ जोडता है। इसके मूल में अभिव्यक्ति ध्यान इरादे की शक्ती का उप्योग करता है। स्पष्ट इरादे निर्धारित करके आप अपने सपनों को साकार करने के लिए एक रोडमर बनाती है। Visualization के माध्यम से आप अपने सपनों को अपने मन की आखों में साकार करती है। यहां केंद्रित कलपना आपके अवचेतन को आपकी आकांग्षाओं के साथ संरेखित करती है। अभिव्यक्ति ध्यान आपकी उर्जा को आपकी इच्छाओं के साथ संरेखित करता है। जैसे ही आप ध्यान करते हैं, आप उन उर्जाओं के लिए चुम्बक बन जाते हैं, जो आपके इरादों से मेल खाती है यहां अभ्यास आपके सपनों की संभावना में विश्वास पैदा करता है जैसे ही आप अपने मन में प्रकट होते हैं, आप यह विश्वास पैदा करते हैं कि वे साकार हो सकते हैं अभिव्यक्ति ध्यान आपकी आत्मच्वी को सशक्त बनाता है आप स्वयं को अपनी वास्तविक्ता के निर्माता के रूम में देखना शुरू करते हैं जो आपके लक्षों को प्राप करने में सक्षम है समू अभिव्यक्ति उर्जा को बढ़ाती है एक साथ ध्यान करने से इरादे बढ़ते हैं एक शक्तिशाली सामुहिक शक्ति का निर्मान होता है वहां आपके पास अभिव्यक्ति ध्यान की परिवर्तनकारी दुन्या की एक जहलक है यहां आपके सपनों को वास्तविक्ता में प्रकट करने के लिए ध्यान, इरादे और द्रिशता को सयोजित करने का निमंत्रन है अभिव्यक्ति ध्यान करने के लिए यहां कुछ अतिरिक्त सुझाव दिये गए हैं ऐसा लक्ष चुने जिसके प्रती आप वास्तव में भावुक हो आप अपने लक्ष पर जितना अधिक विश्वास करेंगे उसके प्रकट होने की संभावना उतनी ही अधिक होगी अपने विजुलाइजेशन के साथ विशिष्ट रहें आपके दिमाग में तस्वीर जितनी साफ होगी ब्रहमान के लिए उसे आप तक लाना उतना ही आसान होगा अपनी प्रतिग्याओं को द्रिड विश्वास के साथ दोहराएं विश्वास रखें कि आपका लक्ष पहले से ही आपका है और ब्रहमान में इसे वास्तविक्ता बनाने की अधिक संभावना होगी धैर्य रखें अभिव्यक्ति में समय लगता है यदि आपको तुरंत परिणाम न दिखें तो अपने लक्ष को न छोड़े बस ध्यान और कलपना करते रहें और अन्ता आपका लक्ष प्रकट हो जाएगा यदि आपके मन की शक्ती का उप्योग करने और अपनी इच्छाओं को आकर्शित करने का विचार आपके साथ मेल खाता है तो इस विडियो को लाइक करना न भूले और अधिक सशक्त सामगरी के लिए सदस्यता ले नीचे दी गई टिपणियों में मैनिफेस्टेशन मेडिटेशन के बारे में अपने विचार या अनुभव साजा करे और अगली बार तक आपका ध्यान अभ्यास आपको एक वास्तविक्ता की और ले जाएगा जहां आपके सपने प्रकट होंगे